Dear friends, मेरा नाम subhash Choudhary है और मैं भारत का एक सामान्य नागरिक हूँ। आज का ये वीडियो मेरे बुजुर्ग मित्रों के लिए है, उन दोस्तों के लिए है, उन मित्रों के लिए है, ऐसे कलीग्स के लिए है जो बुजुर्ग हो गए हैं, जिनकी उम्र 55-60 से ऊपर हुई है, जो सीनियर सिटीज़न हैं और वो बहुत सारी परेशानियों से गुजरते रहते हैं। मैं उनके लिए वीडियो खास कर लाया हूँ। उनके जीवन में जो दुख है, जो तकलीफ़ें हैं, उसको मैं कैसे कम करूं, ये उत्तर लेके आया हूं। उनका जीवन में दुख कैसे कम होगा। दुख सबके अलग-अलग होते हैं, बट कुछ ऐसे उपाय होते हैं जो हर दुख में काम करता है। जैसे मधुर वचन बोलना, कोई कितना भी दुखी हो, उसका फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो, उसको हेल्थ प्रॉब्लम हो, उसको साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम हो, उसको मेंटल प्रॉब्लम हो, सामाजिक प्रॉब्लम हो, घर की प्रॉब्लम हो, बाहर की प्रॉब्लम हो, उससे अगर आप अच्छे से बात करेंगे, मीठे बोल बोलेंगे, उसका दुख कुछ तो कम हो ही जाएगा। तो हमें वही करना है, दुख कम करना है। तो मैं आपको एक ऐसा सूत्र बताता हूँ, एक ऐसी चीज़ बताता हूँ, अगर आप बुज़ुर्ग हो रहे हैं, बुढ़ापे की तरफ तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, उस सूत्र को अपनाइए, आपके जीवन में जो दुख है वो कम होता जाएगा। खत्म शायद ना हो, या हो भी सकता है, क्योंकि सूत्र को जितनी गहराई से पकड़ेंगे ये उतना ही ज़्यादा लाभकारी होगा। सूत्र क्या है? सूत्र ये है, छोड़ना सीखो। Start to learn to leave. कम करना सीखो। एक उम्र होती है चीज़ों को बढ़ाने की और एक उम्र होती है चीज़ों को कम करने की। तो जब आप जवान थे, आपने ज्ञान बढ़ाया, बुद्धि बढ़ाया, मेहनत की, शरीर बढ़ाया, धन बढ़ाया, पैसे बनाए, परिवार बढ़ाया, सब बढ़ाया। अभी क्या है, उल्टी गिनती शुरू हो गई है। जैसे कर्व होता है ना, ऐसे जाता है फिर ऐसे गिरता है। जीवन का भी यही है, ऐसे गया ऐसे नीचे उतरता है। तो अगर ये नीचे जो उतरता है, इसकी गति को अगर आपको स्लो करना है, इसको रोक तो नहीं सकते हो, ऐसे ही जाएगा ये। लेकिन अगर उसको गति को स्लो करना है ताकि ये ऐसे ऐसे ना जाए, बल्कि ऐसे जाके ऐसे जाए, धीरे धीरे जाए, जीवन ज़्यादा लंबा हो, जीवन ज़्यादा सुखी हो, तो ये ज़रूरी है कि जैसे पहले अपनाते थे, बढ़ाते थे, पकड़ते थे, छोड़ना सीखो।
जन, धन और तन, इनसे लगाव, मोह, इससे कम करिए। सारे दुख का कारण, खासकर बुजुर्गों के दुख का मुख्य कारण उनका मोह होता है। मज़ेदार चीज़ है, जब आप यंग होते हैं उनको मोह नहीं रहता है चीज़ों से, उतना लगाव नहीं रहता है, उतना मोह नहीं रहता। मैंने देखा है जवानी में लोग बहुत पैसे उड़ाते हैं, पैसे कोई कदर नहीं, कुछ नहीं, लोगों की कदर नहीं, लोगों की कोई एक्सपेक्टेशन नहीं। लेकिन जैसे ही बूढ़े हो जाएंगे पैसा पकड़ेंगे, लोगों को पकड़ेंगे, धन को पकड़ेंगे, शरीर के लिए बहुत ज़्यादा चिंतित रहेंगे, ये दवा खा रहे हैं, वो खाना खा रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, होता क्या है, कोई फ़ायदा नहीं। तो इसलिए मोह को कम करो। ये मोह ही है जो आपके दुख को बढ़ाता है, ठीक है ना। कैसे कम करना है मैं बताता हूँ। पहली चीज़ तो है भोजन। भोजन को कम करना सीखिए, ठीक है ना। भोजन को कम करिए, खाना को कम करिए। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, आप अगर पाँच छः रोटी खाते थे, अभी दो तीन रोटी, कभी कुछ करते नहीं हो ना, घर में ही रहते हैं, मूवमेंट कम है, शरीर की जो डाइजेशन सिस्टम है वो कमज़ोर हो चुकी है, शरीर की पाचन तंत्र जो है वो कमज़ोर हो गई, तो उसको बहुत ज़्यादा ओवरलोड करेंगे तो आपका शरीर बीमार रहेगा। खाना कम खाइए और वॉक ज़्यादा करिए, एक्सरसाइज ज़्यादा करिए, टहलिए ज़्यादा। ये हो गया। दूसरा, लोगों के पीछे मत भागिए। जितने आदमी बुजुर्ग हो जाता है फिर वो लोगों को पकड़ता है, फ़ोन करेगा, बुलाएगा, जाके बैठेगा, अननेसेसरी बच्चों को पकड़ पकड़ के बिठाएगा। लोगों को पीछे मत भागो, क्योंकि अगर आप में कुछ है तो लोग खुद आएंगे, और अगर आप में नहीं है तो आपको बोझ समझते हैं। तो क्यों बोझ बनते हो, क्यों उनके पीछे पड़े रहते हो, लोगों के पीछे क्यों पड़ना? ऐसा अक्सर होता है कि बुजुर्ग आदमी अपने बच्चों के पीछे पड़ा रहता है और बच्चे अंत में थक हार के उनका अपमान भी कर देते हैं। तो पीछे पड़ना है, ईश्वर के पीछे पड़ो ना। लॉ ऑफ अट्रैक्शन क्या होता है? आप जिस चीज़ के पीछे पड़ते हो वो चीज़ भागता है। ये जीवन का नियम है। आप जिस चीज़ के पीछे पड़ोगे वो चीज़ आपसे दूर होती जाती है, और जब चीज़ों को आप छोड़ देते हो तो वही चीज़ आपके पास आना शुरू हो जाता है। तो जब आप चीज़ों को छोड़ेंगे, खासकर मैं मोह की बात कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा लगाव की बात कर रहा हूँ, धन से बहुत लगाव, लोगों से बहुत ज़्यादा लगाव, अपने शरीर के प्रति बहुत ज़्यादा लगाव, अपनी सुंदरता के प्रति बहुत लगाव, इसको कम करिए। और <clears throat> ईश्वर में ध्यान लगाइए। पीछे पड़ना है तो ईश्वर पर ध्यान लगाओ, और ईश्वर की तरफ अगर आप चार कदम बढ़ाते हो तो ईश्वर आपकी तरफ आठ कदम बढ़ाएगा। वही सच है। समाज के लिए काम करो, सेवा का काम करो। बहुत कमाया, बहुत कुछ किया, अभी आप बुजुर्ग हो गए, अभी देने का टाइम आ गया। बहुत लिया समाज से, खाया पिया, मौज मस्ती सब किया ना। अब आप ये मत सोचो मुझे क्या मिलने वाला है या मुझे क्या मिलेगा। आपका फोकस चेंज करो। आप ये सोचो मैं क्या कर सकता हूँ परिवार के लिए, समाज के लिए, देश के लिए मैं क्या कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ। और जब आप उस पर सोचेंगे बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी जहां आप देश के लिए, समाज के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं। और लोग आपके ख़त्म होने के बाद आपको इसके लिए याद नहीं करेंगे कि ये बहुत पैसा कमाया, बहुत बड़ा घर बनाया, अपने बच्चों को विदेश भेजा, इसके लिए याद नहीं करेंगे। लोग आपको इसके लिए याद करेंगे कि जब मेरा बच्चा रो रहा था और मुझे इलाज के लिए पैसे नहीं थे, इस व्यक्ति ने मुझे पैसे दिए थे, इलाज करवाया था। लोग इसके लिए याद करेंगे। लोग इसके लिए याद करेंगे जब मुझे बहुत तकलीफ़ में था, मैं बहुत बीमार था, ये व्यक्ति मेरे पास आया और मेरा हाल चाल लिया, मुझसे मुझ, उसने मेरे से मीठे वचन बोले। लोग इसके लिए याद करेंगे। तो ऐसे काम करो जिसके लिए आपको लोग याद करें। आप जाने के बाद अपनी एक थाती छोड़ के जाओ। अपने स्वार्थ के लिए तो बहुत कुछ किया, अभी परमार्थ के लिए करना शुरू करो। आप जैसे ही इस लाइन में गए ना, परमार्थ में घुस गए हैं, सेवा में घुस गए, सारे दुख खत्म, सारी तकलीफें खत्म, सारे आनंद, जो आनंद पहले कभी नहीं आया वो सारे आनंद आपको मिलने शुरू हो जाएंगे। करके देखो और कमेंट बॉक्स में लिख के भेजिए, आपने शुरू किया क्या, आप ऐसा कोई काम कर रहे हैं क्या, आपको मेरा विचार कैसा लगा। और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने से क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास मैसेज जाता है और जो ये संदेश है, ये संदेश ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास जाएगा तो उनके जीवन में दुख शायद थोड़ा बहुत कम हो सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्ते।